नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं को 20 से मिलेंगी प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं को 20 अगस्त से प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति मिलने लगेगी। सत्र 2023-24 के लिए यह छात्रवृत्ति पहली से दसवीं तक के छात्र छात्राओं को दी जाएगी, जिसके आवेदन भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस बार आवेदन करने के साथ साथ छात्रवृत्ति का भुगतान किया जाएगा। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और पिछड़े वर्ग के छात्र छात्राओं को इस छात्रवृत्ति का भुगतान किया जाएगा। बता दें, पहली से पाँचवीं क्लास में पढ़ने वाले इन कोटि के छात्र छात्राओं को पंद्रह सौ रुपये सालाना छात्रवृत्ति मिलेगी। वहीं छठी से आठवीं के बच्चों को पच्चीस सौ रुपये दिए जाएंगे। छात्रावास में रहकर पढ़ने वाले इस कोटि के बच्चों को दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इसके अलावा नौवीं से बारहवीं के छात्र छात्राओं को पैंतालीस सौ रुपये साल भर में छात्रवृत्ति के रूप में दी जाएगी। वहीं कल्याण विभाग की ओर से इस संबंध में विस्तृत निर्देश जिलों को भी भेज दिया गया है। राज्य के 11,550 पशुपालकों को दुधारू पशु बांटेगी सरकार। मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के तहत राज्य के किसानों एवं पशुपालकों की आमदनी बढ़ाकर उन्हें आर्थिक रूप से सबल बनाने के लिए राज्य सरकार प्रथम चरण में 11,550 पशुपालक किसानों को दुधारू पशु उपलब्ध कराने जा रही है। पशुपालन निदेशालय की ओर से इसके लिए जिलावार लक्ष्य तय करते हुए पशुधन आपूर्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। पशुपालन विभाग के अनुसार योजना के तहत प्रथम चरण में राज्य के कुल 11,550 पशुपालकों को शेड सहित दुधारू पशु उपलब्ध कराने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसमें सतासी सौ पचपन किसानों को शेड सहित दो दुधारू गाय भैंस, 200 किसानों को शेड सहित पाँच दुधारू पशु गाय या भैंस और सात सौ पंचानवे किसानों को शेड सहित दस दुधारू पशु गाय या भैंस उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें, योजना के तहत देवघर में सर्वाधिक 1215, dumka में 1213, साहेबगंज में सात सौ सड़सठ और Ranchi में 580 पशुपालकों को प्रथम चरण में दुधारू पशु उपलब्ध कराने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। पारा शिक्षकों के लिए ईपीएफ बीमा व कल्याण कोष 10 को होगा तय। Jharkhand के पारा शिक्षकों, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के कर्मी और बीआरपी सीआरपी को ईपीएफ बीमा और कल्याण कोष का लाभ मिल सकेगा। इसे निर्धारित करने के लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इनके संघों के साथ 10 अगस्त को बैठक बुलाई है। जेईपीसी की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने संबंधित संघों को बैठक में शामिल होने के लिए पत्र लिखा है। बैठक में एकीकृत सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा, Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ, टेट सफल सहायक अध्यापक संघ, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय कर्मी संघ और बीआरपी सीआरपी महासंघ के दो दो सदस्यों को बैठक में शामिल होने के लिए कहा गया है। एसपीडी किरण कुमारी पासी ने कहा है कि विभिन्न कर्मी संघों द्वारा बार बार कल्याण कोष को लागू करने की मांग की जा रही है।
Cm Hemant को मिले ईडी के समन पर जेएमएम का फुट्टा गुस्सा। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को मिले ईडी के समन का सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा झामुमो ने विरोध किया है। मोर्चा के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि यह एक सोची समझी साजिश का हिस्सा है। इसकी पटकथा पूर्व में ही लिखी जा चुकी है। बुधवार को आदिवासी दिवस है और उसके एक दिन पहले समन जारी करना यह प्रमाणित करता है कि आदिवासी महोत्सव से इनके पेट में दर्द हो रहा है। 15 अगस्त से एक दिन पूर्व पूछताछ के लिए समन करना, बुलाना भी यह प्रमाणित करता है कि इनकी मंशा है कि मुख्यमंत्री राष्ट्रीय ध्वज नहीं फहराए। Jharkhand मुक्ति मोर्चा इन चुनौतियों से नहीं घबराता। सभी चुनौतियों का पूर्व में भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सामना किया है। Cm Hemant को ईडी का समन 14 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया। प्रवर्तन निदेशालय ने Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन भेजा है। राजधानी Ranchi के बरियातू स्थित एक जमीन मामले में उनसे पूछताछ के लिए समन भेजने की जानकारी मिली है। ईडी अपने कार्यालय में 14 अगस्त 2023 को पूछताछ के लिए उन्हें बुलाया है। बता दें कि इससे पहले ईडी ने मुख्यमंत्री को अवैध खनन मामले में समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया था। सीएम ईडी ऑफिस जाकर अपनी बात रखे थे। मंगलवार को ईडी ने Cm Hemant सोरेन को समन भेजा है। इस समन में 14 अगस्त को पूछताछ के लिए क्षेत्रीय कार्यालय बुलाया है। बताया गया है कि राजधानी Ranchi के बरियातू में जमीन मामले को लेकर मुख्यमंत्री से ईडी पूछताछ करेगा। आदिवासी महोत्सव में शामिल हुए राज्यपाल। राज्य में आदिवासी दिवस को लेकर उत्साह चरम पर है। बुधवार 9 अगस्त को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी दिवस के पूर्व मंगलवार को Ranchi विश्वविद्यालय के द्वारा मोराबादी दीक्षांत मंडप में रंगारंग कार्यक्रम आयोजित किया गया। दिन भर चले इस कार्यक्रम में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, पद्मश्री मधु मंसूरी, पद्मश्री अशोक भगत, पद्मश्री जमुना देवी सहित कई गणमान्य लोगों ने शिरकत की है। इस मौके पर आदिवासी सभ्यता संस्कृति को दर्शाता मनोहारी नृत्य प्रस्तुत की गई, जिसे काफी सराहा गया। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उद्घाटन सत्र में भाग लेते हुए आदिवासियों की प्राचीन सभ्यता संस्कृति की जमकर सराहना की। उन्होंने कहा कि इस दिवस को मनाए जाने का मूल मकसद समाज के विभिन्न क्षेत्रों में उनके योगदान से अवगत होते हुए इसे बढ़ावा देने के लिए प्रेरित करना है। साथ ही उनकी अनूठी जीवन शैली और इस भूमि से उनके प्रगाढ़ संबंध से भावी पीढ़ियों को अवगत कराना है। डुमरी विधानसभा सीट पर 5 सितंबर को वोटिंग, 8 सितंबर को मतगणना। डुमरी विधानसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा कर दी गई है। डुमरी में 5 सितंबर को मतदान होगा, जबकि 8 सितंबर को मतगणना की जाएगी। डुमरी विधानसभा सीट शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन के बाद खाली हुई है। निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी अधिसूचना में उपचुनाव के लिए पर्चा भरने की आखिरी तारीख 17 अगस्त है, जबकि नॉमिनेशन की स्क्रूटनी 18 अगस्त तक पूरी कर ली जाएगी। वहीं उम्मीदवार 21 अगस्त तक अपना नाम वापस ले सकेंगे। वहीं 10 सितंबर तक उपचुनाव की पूरी प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। बता दें, डुमरी विधानसभा सीट जगरनाथ महतो के निधन के बाद से खाली हुई है।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति पर घमासान। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को लेकर सत्तारूढ़ गठबंधन के अंदर एक मत नहीं दिखाई पड़ रहा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति बनाने की बात कही है। वहीं दूसरी ओर वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के ताज़ा बयान ने विरोधाभास पैदा कर दिया है। जमशेदपुर दौरे पर डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम चाहते हैं कि सरकार कानूनी पक्षों और संविधान का अध्ययन करके ही इसको लागू करे। इसमें संविधान के अनुरूप चीज़ों हो यह भी सुनिश्चित करना होगा ताकि कोर्ट में यह कानून ठहर सके। वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के बयान पर एक बार फिर से उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता के मुद्दे पर सियासत शुरू हो गई है। Ranchi को सुरक्षित बनाने के लिए पुलिस तैयार कर रही अभेद कवच। Ranchi में बड़े बड़े वारदातों को अंजाम देकर अपराधी अब शहर से बाहर नहीं भाग पाएंगे। पुलिस अब शहरी क्षेत्र की सीमा ही अपराधियों को दबोच लेगी। इसके लिए Ranchi पुलिस शहर के आउटर में सुरक्षा घेरा बनाने जा रही है। दरअसल Ranchi पुलिस शहर की सीमा में सत्रह स्थानों पर पुलिस पोस्ट बनाने जा रही है। इसके लिए स्थल भी चिन्हित कर लिए गए हैं। पुलिस पोस्ट में सीसीटीवी कैमरे भी लगाए जाएंगे। Jharkhand पुलिस की रणनीति, दो मामले हैं दर्ज तो घर के सामने खिंचानी होगी फोटो। जमशेदपुर पुलिस ने अपराधियों पर लगाम कसने के लिए अनोखी रणनीति बनाई है। इस बार पुलिस के निशाने पर वैसे अपराधी होंगे जिनके खिलाफ दो पेशेवर अपराध के मामले दर्ज हैं और वे फिलहाल जमानत पर हैं। ऐसे लोगों की सूची बनाई गई है और इस सूची के आधार पर रात में पुलिस की टीम उनके घर पर दबिश दे रही है। घर पर मिलने की स्थिति में उसे घर के सामने खड़ा करने के बाद तस्वीर खींच रही है। ऐसे अपराधियों की संख्या तीन हजार के आसपास है।